Hello everyone, welcome to Vivekananda Agriculture Academy. आज की इस वीडियो में बात करेंगे UPCATET 2023 का ऑनलाइन आवेदन कैसे करें, कैसे फॉर्म फिल करें। कई लोग कई दिनों से बहुत से विद्यार्थी इसका वेट कर रहे थे कि सर आपका वीडियो कब आएगा। तो आज की वीडियो में बात करेंगे कैसे आपको फॉर्म को फिल करना है। फॉर्म फिल करने से पहले कुछ जो जनरल इन्फॉर्मेशन होती है वो आपको मैं देता हूँ, ठीक है। कई लोगों ने वीडियो को बड़ा लंबा घसीट दिया है, विद्यार्थी वहाँ पर कन्फ्यूजन है, क्या समझ में नहीं आ रहा फॉर्म कैसे भरेंगे। इस वीडियो में आप बहुत ही शॉर्ट टाइम में, कम टाइम में आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। बात करेंगे सबसे पहले इस एग्जाम के बारे में। इस एग्जाम को देने के लिए, यानी इसको, इस एग्जाम को वही विद्यार्थी दे पाएंगे या फिर एडमिशन ले पाएंगे जो विद्यार्थी प्रॉपर उत्तर प्रदेश के मूल निवासी हैं। कुछ विद्यार्थी यहाँ पर ऐसा कमेंट कर देते हैं कि सर मैं बिहार से रहने वाला हूँ, मैं यूपी में पढ़ रहा हूँ। तो किसी स्टेट में पढ़ने से मतलब नहीं है, उस उस स्टेट का मूल निवासी यानी मूल निवास और आपके पास में आधार कार्ड होना चाहिए, तभी आप इस एग्जाम में एडमिशन, एग्जाम दे करके और एडमिशन ले पाएंगे। कुछ विद्यार्थी तब भी फॉर्म भर के एग्जाम दे देते हैं। एग्जाम आप दे सकते हो लेकिन काउंसलिंग में पार्टिसिपेट आप नहीं कर पाएंगे क्योंकि यहाँ पर आपका मूल निवास होना चाहिए। तो इसमें केवल हमारे जो विद्यार्थी यूपी के हैं वही केवल एलिजिबल होंगे, अदर स्टेट के विद्यार्थी एलिजिबल नहीं होंगे। चूंकि यूट्यूब चैनल है तो कई विद्यार्थी अदर स्टेट जुड़े रहते हैं तो फॉर्म को फिल कर देते हैं, अदर स्टेट वाले लोग इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। आपके अपने स्टेट जब भी एग्जाम होगा तो वहाँ पर डिटेल आपको मिल जाएगा, ठीक। अब बात करते हैं इसका क्राइटेरिया क्या एलिजिबिलिटी, इसमें कौन कौन लोग पार्टिसिपेट कर सकते हैं। यहाँ पर सबसे जो मेन फैक्टर्स है वो आपका पहले तो आता है टेन प्लस टू का सब्जेक्ट को लेकर के, यानी आपका ट्वेल्थ में सब्जेक्ट क्या होना चाहिए। देखिए, अगर आपका टेन प्लस टू में जो सब्जेक्ट है, अगर आपने टेन प्लस टू PCB से पास किया है यानी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से, ठीक, इसके बाद में या आपके पास में मैथ है यानी PCM ग्रुप के विद्यार्थी हैं, या फिर आप सीबीएसई बोर्ड में PCM विषय है, आपने टेन प्लस टू PCM विषय पास किया है, ठीक है, या फिर आप एग्रीकल्चर स्टूडेंट्स हैं तो हम लोग UPCATET में एग्रीकल्चर विद्यार्थी को बोलते हैं PAG ग्रुप, ठीक है। तो ये चार ग्रुप के जो विद्यार्थी हैं, अगर आप टेन प्लस टू में, इन टेन प्लस टू में ऑल ओवर आपने अगर फिफ्टी परसेंट पास किया है यानी फिफ्टी परसेंट नंबर है तो इस एग्जाम को आप दे सकते हैं। अब एक बात यहाँ पर और है, यहाँ पर जो मेन फैक्टर्स आता है वो आपका एज लिमिट के लेकर के आता है कि यहाँ पर आयु क्या होनी चाहिए। ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट मुद्दा है, इसको लेकर कई विद्यार्थी रह जाते हैं, कुछ मोस्टली विद्यार्थी पार्टिसिपेट कर लेते हैं। अब हम बात करें यहाँ पर आयु को लेकर के, तो आयु में यहाँ पर दो कैटेगरी है। एक कैटेगरी यहाँ पर यह है, चूंकि हमें पता है जो एग्जाम और UPCATET होता है उसमें बायो वालों के लिए सबसे अच्छा एक कोर्स होता है वो होता है veterinary science and animal husbandry, ठीक है, तो उसको हम लोग बोलते हैं BVSc, veterinary science and animal husbandry, ठीक है। ये आपका जो है, जो विद्यार्थी PCB से पास किए हैं या फिर PCMB से पास किए हैं वो इसमें एलिजिबल होते हैं। PCM वाले बच्चों के लिए और जो कोर्सेस यहाँ पर है अदर कोर्स, वो सब उसमें सब वैलिड होते हैं। तो हम बात करें यहाँ पर अगर इसकी वेटरनरी साइंस को लेकर के, तो जो बीवीएससी के स्टूडेंट्स हैं, वेटनरी एंड एनिमल हस्बेंड्री, ठीक है, इसमें जो एज लिमिट होती है वो मिनिमम सत्रह से लेकर के और पच्चीस साल तक होती है। ये सेवनटीन से लेकर के और पच्चीस साल तक। लेकिन ये कब तक होनी चाहिए? सत्रह साल मिनिमम, ठीक है। ये होनी चाहिए आपकी इकतीस दिसंबर, इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस। इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस में अगर आपकी आयु मिनिमम सत्रह साल है और आपकी मैक्सिमम आयु पच्चीस साल तक है। अब चूंकि हमको पता है छूट भी यहाँ पर मिलती है, जैसे ओबीसी कैंडिडेट को तीन साल की छूट मिलती है, एससी एसटी को फाइव ईयर छूट मिलती है, तो जो भी आपका यहाँ पर छूट है वो यहाँ पर छूट भी आपको मिलेगी, आप यहाँ पर भाग ले सकते हैं। तो ये बात होगी यहाँ पर किसको लेकर के, जो विद्यार्थी वेटनरी साइंस करना चाहते हैं, अगर उनकी एज ज़्यादा यहाँ पर है तो भी पार्टिसिपेट में कर सकते हैं, अगर आपको वेटनरी डॉक्टर बनना है तो। ये बात होगी इसको लेकर के। अब आपसे यहाँ पर बात करते हैं जो विद्यार्थी अदर कोर्स में एलिजिबल होते हैं उसको लेकर के। जैसे सपोज आप मान लो यहाँ पर बीएससी एग्रीकल्चर करना चाहते हैं, ठीक है, यानी एग्रीकल्चर कोई भी यहाँ पर कोर्सेस है, एग्रीकल्चर का है, हॉर्टिकल्चर है, बीटेक एजी, बीटेक डेयरी, इन सभी अदर कोर्सेस में जो एज लिमिट है वो मिनिमम एज जो है सोलह साल होनी चाहिए और सोलह साल से लेकर के और बाईस साल तक, ठीक। अब इसकी भी कंडीशन है, मिनिमम जो सोलह साल है कब तक होनी चाहिए, ये आपकी यह आयु होगी इकतीस दिसंबर और दो हज़ार जो है तेईस, ठीक है, यहाँ पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक। तो जो विद्यार्थी यहाँ पर ध्यान रखें पचास परसेंट है, अगर विद्यार्थी इंटर पास कर चुके हैं, साल दो साल पहले बैठे हुए कई विद्यार्थी बैठे रहते हैं, उनको जानकारी नहीं मिलती मुझे कौन सा कोर्स करना चाहिए, बाद में एग्रीकल्चर जानकारी मिलती है, एग्रीकल्चर में काफ़ी अच्छा स्कोप है, जल्दी नौकरी मिल जाती है, जल्दी जॉब मिल जाती है, तो अगर वो भी विद्यार्थी यहाँ पर आना चाहते हैं तो फॉर्म को फिल कर सकते हैं और इन कोर्स में जा सकते हैं। ध्यान रखिए जो कोर्सेस हमारा है ये आपका चार साल का कोर्स होता है, जबकि वेटनरी साइंस है वो करीब साढ़े चार साल का टाइम होता है, उसमें ज़्यादा होता है, उसमें छः महीने की इंटर्नशिप भी होती है, ठीक है। तो ये फोर ईयर डिग्री प्रोग्राम है और इसमें हम बात करें हैं एज को लेकर के, हाँ जो विद्यार्थी टेन प्लस टू भी एग्जाम दिए हैं, कहीं ये भी कमेंट आएगा कि सर हमने एग्जाम अभी जो है दो हज़ार तेईस में दिया है तो हम क्या पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर आपकी यहाँ पर एज लिमिट के अंदर आप आ रहे हैं, यानी इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस में अगर आपकी सोलह साल मिनिमम एज हो रही है तो आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अब बात करते हैं फीस स्ट्रक्चर को लेकर के कि इसका फीस स्ट्रक्चर क्या है, ये सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। अब थोड़ा हम बात कर लेते हैं, चूंकि बच्चे ऑनलाइन की फीस की बात करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर हम बात करेंगे आपकी ऑनलाइन फीस कितनी है, ऑनलाइन फीस स्ट्रक्चर। अब देखिए फीस में भी दो कैटेगरी यहाँ पर दे रखी है लोगों ने। एक बात करें हम लोग जो है मेल स्टूडेंट्स के लिए, यानी जो बॉयज स्टूडेंट्स हैं मेल के लिए, ठीक, इसमें जनरल और ओबीसी इनको जो फीस दी गई है वो तेरह सौ पचास रुपये है, ठीक है, तेरह पचास रुपये लगेगी। और जो विद्यार्थी यहाँ पर फीमेल कैंडिडेट हैं, अब फीमेल कैंडिडेट में जैसे you are unreserved seat है, यू आर कैंडिडेट हैं, या फिर आप ओबीसी हैं, ये फीमेल का है, या फिर आप एससी हैं, या फिर आप एसटी हैं, या फिर आप यहाँ पर जो है ईडब्ल्यूएस है, ठीक। इन कैंडिडेट की जो फीस है यानी फीमेल कैटेगरी जो फीस है वो आपकी ग्यारह सौ रुपये यहाँ पर फीस है, ऑनलाइन आवेदन फीस है। तो ये जनरल स्ट्रक्चर हो गया, आप समझ गए होंगे हम फॉर्म में अप्लाई कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं। अब हम अगले स्टेप में बात करते हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म को कैसे फिल करें, ठीक। जो सबसे बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दे होते हैं उसको थोड़ा समझ लेते हैं। तो बात करते हैं फॉर्म कैसे फिल करना है, इसको हटाते हैं। तो स्टूडेंट्स हम आ चुके हैं आपके ऑनलाइन फॉर्म के लिए। सबसे पहले आपको यहाँ पर गूगल पर सर्च करना है UPCATET 2023। आपको पता है जो एग्जाम आपका UPCATET 2023 का है वो इस बार करा रही है हमारी एनडी यूनिवर्सिटी, ठीक है, और जो कुमारगंज अयोध्या में है। तो यहाँ पर उसका नाम आ जाएगा, देखिएगा W W W dot N D U A T dot O R G, ये इसकी वेबसाइट है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पर पेज दिखाई देगा। यहाँ ऑप्शन है देखिएगा अप्लाई ऑनलाइन, क्योंकि फॉर्म आपको ऑनलाइन देना है, ऑनलाइन भरना है, एग्जाम आपको ऑफलाइन देना है, ठीक। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है इसमें अप्लाई ऑनलाइन में। आप इसके बाद इस पेज पे आ जाएंगे, इसे नीचे करेंगे। यहाँ पर हालांकि अभी तक इन्होंने जो इन्फॉर्मेशन बुलेटिन होता है, ब्राउचर होता है, वो दिया नहीं है, लेकिन जैसे ही आ जाएगा तो आपको और सारी इन्फॉर्मेशन दे देंगे। देखिए इसकी एग्जाम जो फॉर्म भरने की लास्ट डेट है वो 20 अप्रैल है, तो एक महीने ज़्यादा टाइम है। फॉर्म को आप तभी फिल करें जब आपको अच्छे से कुछ इसके बारे में जानकारी हो जाए कि फॉर्म में कोई गलती ना हो तो, ठीक। हाँ, एक बात और बता रहा हूँ, जिसमें आपकी फ़ोटो है, फोटो भी आप जो अब इसमें खिंचाएंगे तभी आप बता देंगे फोटो क्या होनी चाहिए। वो फोटो आपकी नई होनी चाहिए, ध्यान रखिएगा, इकतीस जनवरी 2023 के बाद की, ठीक। अब जब यहाँ पर आप देखो यहाँ लिखा हुआ न्यू रजिस्ट्रेशन, तो यहाँ पर इसमें क्लिक करेंगे आप, किसमें, न्यू रजिस्ट्रेशन में, ठीक। क्योंकि पहले आप किसमें करना रजिस्ट्रेशन, अब आपको कुछ इस तरह दिखाई देगा। इसमें नीचे आएंगे, ये सारे प्रोसेस दे रखे हैं, इसमें आप पढ़ सकते हैं रूल रेगुलेशन क्या है सारे। कि अब देखिए यहाँ पर लिखा फोटो इकतीस जनवरी 2023 के बाद होना चाहिए, जेपीजी में इसका साइज जो है वो 100 के बी से 200 के बी होना चाहिए, हस्ताक्षर जो होना चाहिए वो जेपीजी में फॉर्मेट होना चाहिए, अधिकतम साइज 50 के बी से 100 के बी। तो ये सारी जानकारी आपको होनी चाहिए और ये आप पढ़ सकते हैं, ठीक। अब देखिए यहाँ पर जो फीस स्ट्रक्चर बता रखी वही दे रखी है यहाँ पर, you are O B C U W S पुरुष के लिए आपकी तेरह पचास है और U R O B C S C S T W S महिला कैंडिडेट के लिए यहाँ पर ग्यारह सौ रुपये दी गई है, ठीक। अब यहाँ लिखा हुआ I agree, मैं एग्री हूँ, सब कुछ पढ़ लिया हमने, क्लिक करिए। लिखा हुआ क्लिक here to register, ठीक, इसमें क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा, ये देखिएगा, ठीक। अब देखिए जब ऐसा आपको कुछ दिखाई देगा यहाँ पर इंटरेस्ट स्पेस, तो आप इसमें फिर क्या करेंगे, देखिए यहाँ लिखा हुआ न्यू रजिस्ट्रेशन, ठीक। अच्छा ध्यान रखें एक ही बार रजिस्ट्रेशन होगा, बार बार आप इस फॉर्म को फिल नहीं कर पाएंगे। और यहाँ पर जो है सब्जेक्ट ध्यान रखें, जिस सब्जेक्ट से आपने टेन प्लस टू पास किया है आप इसमें वही फिल करें। कई विद्यार्थी क्या करते हैं, जब भी कैफे पर जाते हैं तो बोलते हैं भैया हमारा एग्रीकल्चर का फॉर्म भर दो, और बच्चे ने अगर पास किया है टेन प्लस टू मान लो PCM से, और जब बोलते हैं एग्रीकल्चर फॉर्म भर दो तो वो इस PCM से ना छोड़ करके फॉर्म भर देते हैं PAG ग्रुप का, जो एलिजिबल नहीं है, ध्यान रखेंगे। मतलब टेन प्लस टू में जो सब्जेक्ट आपने पास किया है तो आपको एग्जाम भी PCM देना पड़ेगा, PCB है तो PCB देना पड़ेगा, ठीक, ये चीज़ ध्यान रखें आप लोग। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर, देखिए यहाँ लिखा हुआ सेलेक्ट प्रोग्राम। प्रोग्राम में आप किस डिग्री के लिए आप जाना चाहते हैं, जैसे यहाँ क्लिक करेंगे यहाँ पर दिखाई देगा यूजी का अगर आपको देना है तो यूजी, पीजी का देना है आपको यहाँ पर पीजी, देखिए लिखा हुआ सेलेक्ट प्रोग्राम, देखिए यूजी अंडर ग्रेजुएट। अब चूंकि ये मास्टर पीजी के लिए होता है पीएचडी, ठीक, तो यहाँ में यूजी में जाना है, यूजी के लिए टेन प्लस टू पास किया है। अब यहाँ देखिए लिखा प्रीवियस क्वालिफिकेशन, इसमें क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर क्या मिल जाएगा, क्वालिफिकेशन क्या है, PCB है कि आपका PCM है, कि एग्रीकल्चर साइंस से आपने इंटर पास किया है, या फिर लिखा हुआ होम साइंस से, ठीक है, या लिखा हुआ PCM भी, अभी हमने बताया था आपको, इतने यहाँ पर हैं। तो जो सब्जेक्ट आपका है वो आपको यहाँ पर इसमें फिल कर देना है, ठीक है। अब आपका सब्जेक्ट इसमें हो जाएगा। अच्छा, यहाँ क्या लिखा हुआ कैंडिडेट नेम, इसमें अपना नेम डालना है, ठीक। इसमें सेलेक्ट कैटेगरी, जो भी कैटेगरी आपकी आती है उस कैटेगरी में ओबीसी, जनरल, एससी, एसटी जो भी है। यहाँ लिखा हुआ डेट ऑफ बर्थ में डेट ऑफ बर्थ डालना है, मंथ, ईयर, और यहाँ पर आपको ईमेल डालना है, ठीक है, कि आपकी ईमेल क्या है, और वही ईमेल आपको यहाँ कंफर्म करनी है। इसमें आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और ये सिक्योरिटी कोड आप इसमें डाल देंगे, सबमिट कर देंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो है पूरा हो जाएगा। तो ये चीज़ जो आपको समझ में आ गई होगी। तो हम लोगों ने रजिस्ट्रेशन कर लिया है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद जैसे ही सबमिट करेंगे तो जो भी आपने वहाँ पर मोबाइल नंबर दिया हुआ ध्यान रखेंगे, उस मोबाइल नंबर में आपका एप्लीकेशन नंबर जाएगा, ठीक है, एक मैसेज आएगा, टेक्स्ट मैसेज, और जिसमें आपका एप्लीकेशन जो है नंबर दिया जाएगा, एप्लीकेशन नंबर, ठीक है, और एक आपका वहाँ पर पासवर्ड दिया जाएगा, ठीक। आप उसी पासवर्ड की सहायता से लॉगिन करेंगे तो आपको ओपन हो जाएगा, कुछ इस तरह से आपको दिखाई देगा, ध्यान रखेंगे। अब देखते हैं इसमें आपका क्या प्रोसेस है, ठीक है, ये आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है। अब हम देखते हैं इसमें आगे प्रोसेस क्या है, क्या क्या इसमें देखिए फिल करने को बोल रहा है। अब देखिए आप यहाँ दे रखा है जनरल इन्फॉर्मेशन, अभी हम लोग यहाँ पर हैं। इसके बाद सेकंड स्टेप है यहाँ पर अपलोड डॉक्यूमेंट्स, डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे fees payment, print application, application status, ठीक। तो हमारा जो है रजिस्ट्रेशन हो चुका है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हम क्या लिखना है, पर्सनल डिटेल इसमें फिल करना है। तो बहुत सिंपल है, ये आपका इसमें कैटेगरी इसमें फिल करना है आपको। आ, मैं एक बार बता देता हूँ आपको। देखिए यहाँ पर जो भी कैटेगरी है आपकी, ठीक है, इस वाले कॉलम में आप कैटेगरी जो भी है ओबीसी, जनरल, एससी, एसटी, और यहाँ पे लिखा आपका इंटर्स फादर्स नेम, इसमें पिताजी का नाम इंटर करना है, और यहाँ लिखा हुआ इंटर मोबाइल नंबर, मदर्स नंबर, अरे मदर्स नेम, ठीक है, यहाँ पर अपने माताजी का नाम डालना है, और यहाँ जो है मोबाइल नंबर, ठीक है। अब यहाँ आपका फिर वही मेल, और ये आपका व्हाट्सअप नंबर लिखा हुआ है। व्हाट्सअप नहीं, ऐसे सिंपल आप अगर नहीं व्हाट्सअप चलाते हो मोबाइल नंबर एंटर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर आप जेंडर, इसमें आप जो है आ, मेल हैं या फिर कैंडिडेट फीमेल हैं, ठीक है।
इसके बाद यहाँ पर जैसे हम लोग नीचे ऑप्शन में देखेंगे, यहाँ पर देखिएगा लिखा हुआ अदर डिटेल, ठीक, ये कुछ ऐसे आपको दिखाई देगा। अदर डिटेल में देखिए क्या है, आर यू सन या डॉटर डिफेंस पर्सनल, अगर कोई डिफेंस में है तो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे यस, नहीं तो नो करना है, ठीक है। अब यहाँ लिखा हुआ स्टेट योर यूपी से हम लोग यहाँ पर यूपी फिल करेंगे, ठीक है। यहाँ लिखा हुआ are you person with disability और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हैं तो यस करना, नहीं है तो नो करना है। लिखा हुआ are you son daughter grandson और ग्रैंडफादर ऑफ फ्रीडम, यहाँ फ्रीडम फाइटर कोई है तो यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज नो करना आपको, मोस्टली नो होते हैं, ठीक है। और ऐसे यहाँ भी लिखा हुआ है एम्प्लॉय एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, अगर कोई भी आपका घर में एम्प्लॉय है एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में, ठीक है, तो यहाँ पर आप यस कर सकते हैं, अदरवाइज नो करना है आपको, ठीक। अब देखना यहाँ पर लिखा हुआ whether participate in state level inter university sport, अगर कोई स्पोर्ट कोटा है तो यस करना, नहीं तो फिर नो करना है, ठीक है। यहाँ देखें कैंडिडेट आधार नंबर, यहाँ पर अपना आधार कार्ड कार्ड फिल करना है। और इसके बाद में यहाँ पर आपको, हाँ देखिए यहाँ पर आपको आधार कार्ड इसमें डालना है। यहाँ पर लिखा हुआ प्रीवियस क्वालिफिकेशन, जो भी आपने टेन प्लस टू से पास किया है, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आएगा आप पास्ट स्टूडेंट्स हैं, अगर ट्वेल्थ पास कर चुके हैं 2022 में, 21 में, 20 में तो पास करना है। और जो एपियर विद्यार्थियों को लिखा है एपियर, तो आपको एपियर यहाँ पर सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी हो गई, ठीक। अब यहाँ देखेंगे एग्जाम सिटी चॉइस, आपको यहाँ पर देखिए दो यहाँ पर चॉइस हैं, एक आप चॉइस फर्स्ट और सेकंड। कई बार फर्स्ट विद्यार्थी चॉइस डालता है, मान लो बच्चे ज़्यादा हो जाते हैं सेकंड चॉइस में आपको यहाँ पर एग्जाम सिटी मिल जाता है। टोटल आपके एग्जाम सिटी दस है, मैं दिखा देता हूँ आपको, पहले देखिएगा। इसमें टोटल दस में कौन कौन से हैं। पहले तो एक आपका अयोध्या ही है, अयोध्या फैजाबाद, ठीक है। इसके बाद में आगरा, बरेली, बांदा, कानपुर, मेरठ, वाराणसी और आजमगढ़, झांसी, लखनऊ, ये दस आपके टोटल एग्जाम सेंटर हैं, ठीक। अच्छा, अब बात करते हैं आपके एग्जाम सेंटर हो चुके हैं, ठीक है। हाँ चलिए हम लोग यहाँ पर आ चुके हैं। हाँ तो यहाँ पर आप जो भी फर्स्ट चॉइस है, मान लीजिए आप कानपुर फर्स्ट चॉइस रखना है, इसमें कानपुर कर दीजिएगा। दूसरा सेकंड चॉइस लखनऊ देना चाहते हैं लखनऊ, अदरवाइज जो भी आपको चॉइस देनी वो आप दे सकते हैं। अब आते हैं हम लोग एड्रेस डिटेल में। अब एड्रेस डिटेल डिटेल में देखिए हमको क्या करना है। यहाँ पर लिखा हुआ है बिलिंग एड्रेस। अब देखिए आप जहाँ के भी निवासी हैं वहाँ पर इसमें एड्रेस भर सकते हैं। एड्रेस लिखा हुआ लाइन। अब आप मान लो हमारा घर किसी गली में है, आप आप गली नंबर डाल सकते हैं। यहाँ पर आप जो गली नंबर नहीं तो आप कोई भी मोहल्ला डाल सकते हैं, तब भी चलेगा। इससे कोई इतना खैर आपका मैटर डिपेंड नहीं करेगा कि क्या मोहल्ले में है, ठीक है। अब यहाँ लिखा स्टेट, तो आपको यूपी स्टेट आपको यहाँ पर यूपी भरना है, ठीक है। इसके बाद देखेंगे यहाँ पर आ, किस डिस्ट्रिक्ट से हैं, तो आप यहाँ पर सिटी डिस्ट्रिक्ट डाल सकते हैं, सेम है। और आपका पिन कोड क्या है, चूंकि पिन कोड से आपके एरिया पता लगता है, यहाँ पर आप पिन कोड डाल देंगे, ठीक। और यहाँ लिखेंगे I check if mailing and the permanent address are the same, ठीक है। अगर आपका सेम एड्रेस है तो हम लोग इसको क्लिक कर देंगे, अदरवाइज देखिएगा यहाँ पर क्या करना है आपके इसके बाद में, ये लिखा हुआ आपका सबमिट, सबमिट और आपको नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। तो अब हम लोग आ चुके हैं अपलोड डॉक्यूमेंट डिटेल। देखिए ये वाला सेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखें, इसमें कोई गलती मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। इसको आप पहले समझ लीजिएगा जो लिखा हुआ अपलोड डॉक्यूमेंट डिटेल, ठीक है। अब मैं इसमें देखूं, बता दूं आपको, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ सबसे पहले नंबर एक में जो आपकी फोटो है, फर्स्ट लिखा हुआ चूज फाइल, सबसे आपको फोटो अपलोड करनी है। अपलोड ऑप्शन जाएंगे, जो अभी आपकी स्क्रीन नीचे फोटो होगी आपको वहां पर मिल जाएगी। अब इस फोटो में क्या देखिए दे रखा है, यहाँ पर आपको फोटो में कैंडिडेट नेम चाहिए, ध्यान रखिए मैं थोड़ा बना देता हूँ आपको, ठीक है। जो आपके यहाँ पर फोटो है देखिएगा, ठीक, आप जो यहाँ पर जो फोटो खिंच खिंचाएंगे और वो फोटो आपकी न्यू होनी चाहिए, ठीक है, ध्यान रखें। ये आपकी यहाँ पर जो फोटो है, ठीक, अब इस फोटो में क्या होना चाहिए ध्यान रखेंगे। इस फोटो में यहाँ पर आपका नेम होगा, ठीक है। फोटो में जैसे आप फोटो खिंचाएंगे तो आप जो है वहाँ पर पट्ठा तो कुछ होता है तो वो लोग ऐसे खिंचवा लेते हैं फोटो करके, उसमें अपना नाम लिखेंगे। यहाँ पर आप नाम लिखेंगे, इसके बाद फोटो की डेट देखनी है, ठीक है, जो भी आपको वहाँ पर कागज में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आप जो फोटो की डेट डालेंगे कि आपका जो डेट क्या, चूंकि आपको पता जो डेट होनी चाहिए वो इकतीस जनवरी 2023 के बाद की होनी चाहिए। तो अभी अप्रैल, ये मार्च में भी डेट आप लिख सकते हैं, अप्रैल फॉर्म भरेंगे, अप्रैल दे सकते हैं। और यहाँ पर आधार कार्ड, ठीक है, आधार कार्ड, ये तीन फोटो में होने चाहिए, ध्यान रखिएगा। नेम, अच्छा फोटो आप क्लियर होनी चाहिए, देखिए आप लिखा हुआ क्लियर, फोटो कलर साइज खिंचाएंगे, उसमें अपना नाम, डेट और आधार कार्ड, ये बात आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है, ये ध्यान रखें आप, ठीक। तो यहाँ देखो लिखा हुआ आपका इसमें अलग थोड़ा बड़ा नहीं होगा इसमें, तो यहाँ पर कैंडिडेट नेम, डेट और इसमें लिखा हुआ आधार कार्ड, ठीक है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर स्कैन सिग्नेचर, ठीक है, जो भी आपके सिग्नेचर करेंगे उसको स्कैन कर लेंगे। यहाँ और लिखा हुआ है signature should not be capital block letter, आपको सिग्नेचर करना है स्मॉल लेटर में, ठीक है। जो भी आपका नाम है देखिए लिखा हुआ इस, इस पर तरीके से ब्लॉक लेटर में आपका नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर देखिएगा इसके बाद थर्ड केस में स्कैन राइट इंडेक्स, जो तर्जनी उंगली होती है उसका फिंगर इंप्रेशन लगाना है, ठीक है। मैक्सिमम साइज 50 के बी से लेके 100 के बी होना चाहिए। अब ये देखो राइट, ध्यान रखिएगा राइट। अब चूंकि आप इस फॉर्म को भरेंगे तो आपका राइट वाला ये वाला हाथ होगा, ठीक है, ये दाहिना वाला हाथ है, समझ सकते हैं राइट, और ये वाली आपकी उंगली फिंगर, ठीक है। तो इसमें आपको स्कैन करना है, ये आपको इस तरीके से इसमें स्कैन करना होगा, बात समझ लीजिए, ठीक है। अब अगला देखते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ टेंथ की मार्कशीट, इसमें आपको टेंथ की मार्कशीट जो है इसमें अपलोड करनी है, टेंथ की मार्कशीट और एक आपका लास्ट में आधार कार्ड, ठीक। तो ये सेक्शन आपका ज्यादा इंपॉर्टेंट सेक्शन है। इसके बाद यहाँ लिखा हुआ हम एग्री कर देंगे इसमें, और यहाँ पर क्या कर देंगे, यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे, ठीक। अब आप क्या प्रोसेस आ जाएगा नेक्स्ट प्रोसेस में, पेमेंट प्रोसेस आ जाएगा, ठीक है। इतना आप जो है सेव कर देंगे।
तो स्टूडेंट्स इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। बस यही एक मेन डिटेल थी फॉर्म को कैसे रजिस्ट्रेशन करके और अपना ओटीपी पासवर्ड यूज करके लॉगिन करके इसको जो है हमें यहाँ तक आना है, ध्यान रखें। इसके बाद अगला प्रोसेस आएगा, जैसे यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर आप करेंगे I agree, इसमें क्लिक करेंगे, यहाँ पर सेव नेक्स्ट, तो यहाँ पर आपका लास्ट पेमेंट आएगा पेमेंट ऑप्शन का। अब पेमेंट आपको वही करना है जो मैं बता चुका हूँ आपको, बस आपका फॉर्म समझ लो कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद आप क्या करना है, इसमें देखिए फीस पेमेंट लिखा हुआ, फीस पेमेंट देखिए जनरल पर्सन आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया, ठीक, अपलोड डॉक्यूमेंट आपका हो गया, अब फीस पेमेंट आप इसमें करेंगे, इसके बाद इसका प्रिंट आप निकाल लेंगे, ठीक है, एप्लीकेशन फॉर्म का वो जरूरी होता है, आपकी काउंसलिंग में लगता है। अब जो विद्यार्थी की इतनी डिटेल आपको अच्छे समझ में आ गई होगी। अब मैं आपको जन, जनरल इन्फॉर्म थोड़ा जानकारी दे दूं। जो विद्यार्थी अभी हाल ही में 2023 एग्जाम क्रैक करना चाहते हैं, 2023 एग्जाम, ठीक है, तो हम लोगों ने अभी हाल ही में एक न्यू बैच तैयार किया है। पहले हम लोग 10 मार्च बोले थे Crash course का ही विद्यार्थी उसमें ऑनलाइन ऑफलाइन आ चुके हैं, तो हम लोगों ने इसको 3 दिन और बढ़ा करके हमने इसको स्टार्ट किया है 13 मार्च से, ठीक है। ये आपका 13 मार्च से हम लोग Crash course चला रहे हैं, ठीक है, और ये आपका Crash course जो है ये ऑफलाइन में भी है और ऑनलाइन में भी है, ठीक। ये आपका Crash course जो है वो ऑफलाइन में भी है और आपको ऑनलाइन में भी है। तो जो विद्यार्थी UPCATET एग्जाम क्रैक करना चाहते हैं, UPCATET, और UPCATET के साथ साथ अगर आप क्रैक करना चाहते हैं अपना जो CUET, मोस्टली विद्यार्थी CUET के बारे में जानकारी नहीं है। कई विद्यार्थी ऑफिस में आते हैं, गार्जियन बताते हैं कि CUET एग्जाम ऐसा एग्जाम है जिसके थ्रू आप ICAR किसी भी यूनिवर्सिटी ऑल इंडिया में जा सकते हैं, तो उनको फर्स्ट टाइम मिलता है CUET क्या होता है बताना पड़ता है उनको। तो जो विद्यार्थी ICAR और मतलब ICAR यूनिवर्सिटी में CUET के थ्रू या फिर आप UPCATET दोनों तैयारी करना चाहते हैं ऑफलाइन ऑनलाइन मोड में, ठीक है, ऑनलाइन के लिए आपको नीचे ऐप, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगा, आप वहां से डायरेक्ट जाके परचेज कर सकते हैं। ऑनलाइन हमारा जो कोर्सेस है वो केवल चौबीस सौ निन्यानवे रुपये का कोर्स है। इसमें डेली लाइव क्लास देते हैं 2 टाइम, ठीक है, और इसमें आपको स्टडी मटेरियल मिलता है और जो भी टॉपिक वाइज टेस्ट होते हैं संडे में टेस्ट होते हैं। ऑफलाइन के लिए आपको नंबर मिल जाएगा, बात कर सकते हैं। ऑफलाइन प्रोसेस क्या है, ऑफलाइन में केवल जो हमारी फीस यहाँ पर है, ऑफलाइन में 3 महीने की फीस केवल छः हज़ार रुपये है। इसमें आपका स्टडी मटेरियल मिलेगा इसमें आपको, ठीक है, ऑफलाइन इसमें स्टडी मटेरियल मिलता है और प्लस जो भी संडे हमारे टेस्ट होते हैं चैप्टर वाइज मॉडल वो सारे इसमें टेस्ट केवल इसमें है आपके छः हज़ार रुपये में, ठीक है, टोटल। इसमें आपको हम लोग कंप्लीट UPCATET, CUET और ICAR, ठीक है। अब इसमें केवल वही विद्यार्थी ध्यान रखेंगे, जो विद्यार्थी टेन प्लस टू खास तरीके से PCM और PCB से एग्जाम देंगे उनके लिए हम लोग जो है क्लास लेते हैं। तो ये हो गया क्लास का। जो विद्यार्थी इसके साथ साथ टेस्ट सीरीज परचेज करना चाहते हैं तो हम लोगों ने एक टेस्ट सीरीज तैयार की थी जो है बहुत बेहतर टेस्ट सीरीज है, जिसमें हमारे 20 टेस्ट हैं और 20 टेस्ट जो है ये टेस्ट सोल्यूशन इसमें पूरा दिया गया है, ठीक है, 20 टेस्ट है और इन सभी टेस्ट में वीडियो सोल्यूशन भी दिया गया है, ठीक है, वीडियो सोल्यूशन। और ये टेस्ट सीरीज अभी हम लोग केवल जो है 20 टेस्ट को जो हम लोग परचेज कर रहे हैं वो केवल हम लोग यहाँ पर दे रहे हैं थ्री डबल नाइन रुपीज में। इसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, ठीक है। इस 20 टेस्ट में से हमारे जो 10 टेस्ट हैं ये चैप्टर वाइज हैं, ठीक है, ये चैप्टर वाइज है। जैसे आप टेस्ट को लेंगे तो वहाँ पर पीडीएफ मिलेगी जिसमें बताया जाएगा कि किस टेस्ट में आपका क्या प्रोसेस है, कितने चैप्टर हैं। ठीक, और इसमें जो दस टेस्ट हैं वो हमारे मॉडल हैं, यानी पूरे होल सिलेबस से, और पूरा इसमें बीस का इसमें vedeo solution है। ठीक है, तो आप टेस्ट सीरीज और crash course में शामिल हो सकते हैं। दिक्कत अगर हो, कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट करिएगा। आशा करते हैं वीडियो में सारी जानकारी आपको अच्छी डिटेल मिल गई होगी। मिलेंगे अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।